Magistrate versus Judge. Court के जजेस को अपॉइंट करते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, जबकि Magistrate को अपॉइंट करता है हाई कोर्ट या स्टेट गवर्नमेंट। Magistrate छोटे से शहर को देखता है, छोटे डिस्ट्रिक्ट को देखता है, जज का दायरा बड़ा होता है। Magistrate छोटी मोटी चोरियां देखता है, ट्रैफिक का चालान देखता है, जज बड़े कॉम्प्लेक्स केसेस देखता है। Magistrate उम्र कैद या मौत की सजा नहीं सुना सकता, जज ये सब कर सकता है। तो Magistrate के पास पावर कम, जज के पास ज्यादा। पहले आता है एग्जीक्यूटिव Magistrate, फिर मेट्रोपॉलिटन Magistrate, फिर जुडिशियल Magistrate, फिर आता है चीफ जुडिशियल Magistrate. जजेस में पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जज, फिर आते हैं हाई कोर्ट जज, फिर सुप्रीम कोर्ट जजेस। जजेस पूरी दुनिया में कोर्ट केसेस देखते हैं और कुछ नहीं करते। Magistrate किसी देश में कुछ करता है, किसी देश में कुछ करता है। बिना लॉ की डिग्री के भी Magistrate बना जा सकता है, लेकिन जज के पास तो लॉ डिग्री होना ही मांगता। समझ नहीं आता इन जजेस को इतनी सैलरी मिलती क्यों है। मुझे तो आप लोगों की फ्री में जजमेंट मिलती है कमेंट बॉक्स में।